भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत की प्रचंड अहंकारी बलात्कारियों की सरकार है। Swami so called Chinmayanand, Swami so called Nityanand, Swami so called this one and that one और कुलदीप सेंगर, महेश नेगी, जिसने एक बेटी को एक बच्ची की मां बनाकर दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर किया है। एक जिसके ऊपर हरिद्वार क्षेत्र में रेप का आरोप, सुरेश राठौर। इनके तमाम वो फोटो जिनके परिवार नहीं होते, ये उनका साथ देते हैं। यही कहते हैं ना परिवार। ये परिवार को क्या समझेंगे? इन्हें तो लगता है कि बेटे और बेटियां जो है वो यौन उत्पीड़न करने के लिए है। आपने तमाम फोटो पहले भी देखे हैं इन संघियों के, जो पुरुषों के साथ, लड़कों के साथ आए हैं, जहां ये उनका यौन शोषण कर रहे हैं। महिलाओं के साथ यौन शोषण क्यों ना करे भाई, ये ये तो अपना अधिकार समझते हैं। तो इनके संगठन मंत्री उत्तराखंड संजय कुमार, जिन्होंने अपनी ही ऑफिस की, अपनी ही कार्यालय में बैठी हुई एक भाजपाई जो लड़की थी उसका यौन उत्पीड़न किया, फिर केस दर्ज नहीं होने दिया। एक नेता ने तो यहां तक लड़की को कह दिया कि आदमियों की शारीरिक जरूरतें होती हैं, ये नहीं कहा, कहा कि वो संगी है, वो प्रचारक है, मगर प्रचारकों की भी शारीरिक जरूरतें होती है। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इसीलिए लाया गया क्योंकि दरअसल ये वही है जो प्रधानमंत्री ने कहा था, बेटी बचाओ बेटी पटाओ, बेटी पढ़ाओ बेटी पटाओ, बेटी पढ़ाओ मत, बस बेटी पटाओ, ये वाली बात को याद रखिए। This was not a slip of tongue, it was जो अंदर चल रहा था वही मुंह से निकल के आ गया। कुछ दिन पहले आपने सुना कि हरियाणा में संदीप सिंह नामक एक व्यक्ति जो हॉकी प्लेयर हैं, उनके ऊपर यौन उत्पीड़न के आरोप लगे। अब एक नया मामला आया है जहां कुश्ती संघ के अध्यक्ष पर यौन उत्पीड़न का मामला लगा है। मगर अब खास बात यह है कि आखिर ये है कौन? ये व्यक्ति हैं भारतीय जनता पार्टी के सांसद ब्रिज भूषण, और उनके खिलाफ आप धरने पर 30 खिलाड़ी बैठे हुए हैं। और लखनऊ में जो कुश्ती का एक शिविर लगने वाला था, कुश, कुश्ती ट्रेनिंग का, रेसलिंग ट्रेनिंग का, उसकी, उसके शिविर को रद्द कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि तमाम हमारे पहलवान और हमारी पहलवान लड़कियां वो रो रही हैं आज। इसमें सबसे पहला नाम यदि आपको बताऊं तो विनेश फोगाट का, जिसने ये आरोप लगाए हैं, और उसके साथ आज साक्षी मलिक हो या बजरंग पूनिया हो, वो बैठे हुए हैं और विरोध कर, दर्ज करवा रहे हैं सरकार के समक्ष। क्यों करवा रहे हैं? विनेश फोगाट जो है वो एक ऐसी भारतीय रेसलर है जो कई मेडल्स लेकर आई हैं और वो पहली ऐसी महिला है जो हरियाणा के भिवानी क्षेत्र से आती हैं और एशियाई खेल में स्वर्ण पदक जीतने वाली वो पहली भारतीय महिला पहलवान है। वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतकर टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली भी वो पहली पहलवान है। मगर आज अगर वो रो रही हैं तो उसका कारण है कि उन्होंने यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए हैं। और अगर आप इसको एक दूसरे परिप्रेक्ष्य में देखें, एक लड़की के लिए ये बात कहना वैसे बहुत मुश्किल होता है और ये एक पहलवानों की परि, के परिवार से आई है, लेकिन वो एक और है ना, क्या नाम है, बबीता फोगाट, वो भाजपा को ज्वाइन करने के बाद मुंह में ताला पड़ा हुआ है। उसको फेमस करने का काम डेफिनेटली एक फिल्म के द्वारा हुआ। जिन फिल्मों के खिलाफ ये खड़े होते हैं उन फिल्मों में जो कार्य कार्य करते हैं एक्टर्स, अगर नाम के आगे खान हो तो उनके खिलाफ करते हैं, मगर ये आमिर खान है जिसने उनको बहुत फेमस किया था, मगर आज उनके मुंह में ताला लगा हुआ है। अब विनेश जो है वो महावीर सिंह फोगाट की रिश्तेदार है और उन्होंने रेसलिंग फेडरेशन ऑफ India के अध्यक्ष ब्रिजभूषण शरण सिंह जो सांसद है उनके ऊपर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए हैं। और जैसा मैं आपको बता चुकी हूं, अन्य और भी बहुत सारे खिलाड़ी हैं जो जंतर मंतर में, दिल्ली में जंतर मंतर में आज फेडरेशन और बृजभूषण शरण सिंह के विरोध में बैठे हुए हैं, अपनी बात को कह रहे हैं सरकार को। अब हो ये रहा है कि सरकार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आ रही है। इन बच्चों को आखिर वहां आकर बैठना क्यों पड़ा? इसलिए क्योंकि उन्हें पता है कि जब तक आवाज नहीं उठे उठाएंगे तब तक उन्हें न्याय भी नहीं मिल सकता। अगर एक पत्र लिखेंगे कोई सुनता नहीं, आप आंदोलन कर लीजिए कोई सुनता नहीं, लेकिन जंतर मंतर पे जाकर आंदोलन करा जा रहा है ताकि सरकार के कानों में जू तो रहेंगे, कुछ तो हिले, ताकि आगे कार्रवाई की तरफ कुछ तो बढ़े। अभी तो पहला ही स्टेप है। मैं आपको बताऊं कि किस तरीके से आ, इन्होंने कहा है कि आ, जो ये व्यक्ति हैं बृजभूषण शरण सिंह, इन्होंने इस बेटी विनेश फोगाट को एक खोटा सिक्का बताया जब ये टोक्यो ओलंपिक्स में हार गई। ये खोटा सिक्का तो भाजपा का है जो इस तरह की बातें बोल रहे हैं। फिर बेटी ने ये भी बताया कि जो लोग बृजभूषण शरण सिंह के बहुत करीबी लोग हैं और उन उन लोगों ने उसे जान से मारने की धमकी भी दी है। ऐसी उनका कहना है कि करीबन 20 और महिलाएं हैं, 20 और युवतियां हैं जिनका यौन उत्पीड़न किया है इस बृजभूषण ने।
अब अगर हम आज बात करते हैं कि इतना बड़ा मामला सामने आया है और सरकार क्या कर रही है, तो सरकार तो सोई हुई है, सरकार कुछ बोल नहीं रही है। और मोदी जी जो बात बात पे ट्वीट करते हैं, सोचते हैं इसके बारे में ट्वीट नहीं करेंगे तो बात खत्म हो जाएगी। नहीं मोदी जी, जो सच्चाई है वो वही रहेगी। विनेश फोगाट को 2016 में आप ही की सरकार ने अर्जुन अवार्ड दिए थे और 2020 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी दिया गया था आपकी ही सरकार के द्वारा। अब आ, क्योंकि वो कुछ कह रही है जो आपके कानों में अच्छा नहीं लग रहा सुनना, तो आप उनकी बात को सुनेंगे नहीं, लेकिन न्याय तो करना ही पड़ेगा। ये खिलाड़ी हैं, हमारे देश की आन बान और शान है। जब ये जाते हैं बाहर तो हम सब सोचते हैं कि चलो इनको देखकर और भी बच्चियां और भी लड़कियां जो हैं इन्हीं के तरह से प्रेरित होकर इनसे आगे बढ़ेंगी जीवन में। मगर ये पुरुष प्रधान समाज की बात नहीं, ये भाजपा में पुरुष प्रधान मानसिकता को बढ़ाने वाली सरकार है और उसी के कारण से आज ये स्थिति उत्पन्न हुई है। जब हमारे इतने सारे पहलवान ही कह रहे हैं कि हमारा यौन उत्पीड़न हो रहा है और सरकार सोई हुई है, अब तक उस व्यक्ति को इन्होंने अपनी पार्टी से नहीं निकाला है, अब तक बृजभूषण को इन्होंने बचा के रखा हुआ है, तो वो बता रहा है कि सरकार की मानसिकता है कि बेटियों का उत्पीड़न हो, बेटियों को दबाया जाए। शर्म करो सरकार और जागो, जागो और ये बताओ कि कब न्याय होगा, कब हमारी बेटियों के साथ न्याय होगा और जो हमारी खिलाड़ी हैं कब उनके साथ न्याय होगा, कब आप संज्ञान लेंगे और एक ट्वीट ही कर देंगे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। वैसे तो आप बहुत सारी बातें कहते हैं, ये सब आपके बच्चे हैं, ये आपका परिवार है आप बताते हैं, लेकिन अगर ये आपका परिवार है तो आपके मुंह से एक शब्द क्यों नहीं निकल रहा? प्रधानमंत्री जी बेटियों के बारे में बड़ी बातें बताते रहते हैं कि उनके लिए ये करना है, बेटियों का सम्मान करना। 15 अगस्त को भी आप बता रहे थे ना कि क्या बेटियों का सम्मान करना जरूरी है, बेटियों का सम्मान नहीं किया तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हाँ, ये अलग बात है कि चुनावों को देखते हुए बिल्किस बानो के जो रेपिस्ट थे, बलात्कारी थे और उसके परिवार के कई लोगों को की हत्या करने वाले थे, उनको आपने उसी वक्त छोड़ भी दिया था। मगर अब बताओ सच्चाई कि कब न्याय होगा विनेश फोगाट के साथ। ये बताओ प्रधानमंत्री जी कि कब होगा न्याय उस हर बेटी के साथ जिसके साथ इस भाजपा के सांसद ने उत्पीड़न किया है। हर उस बेटी के साथ न्याय कब होगा जिन जिन के साथ इस तरह का न्याय आपकी सरकार में हो रही है, क्योंकि बेटियों की फिक्र नहीं है। परिवार होता तब आप समझते ये परिवार आपका नहीं है। आपका परिवार यदि कोई है तो सत्ता, सत्ता, सत्ता नाम की चीज ही आपका परिवार है। वो अहंकार जो सत्ता से आता है वही आपका परिवार है। आप तो मीडिया को मैनेज करने की बातें करते हैं। पुराना एक वीडियो दिख रहा है आपका आजकल, जिसमें आपने बीबीसी की एक पत्रकार को कहा कि आपको एक चीज नहीं आती थी 2002 में, वो है मीडिया को कैसे मैनेज करा जाए, और इसीलिए आप पूरे जोर शोर से मीडिया को पहले मैनेज करने की तैयारी करके आए थे जब प्रधानमंत्री बने। और मीडिया के साथ साथ आप तो अब वैज्ञानिकों को भी मुंह बंद करने के लिए कह रहे हैं, आप अपने नेताओं को भी कहते हैं कि कोई कुछ ना बोले, है ना। तो जैसे आपने इसरो के साइंटिस्ट को कहा कि कोई वक्तव्य किसी को नहीं देना, कोई भी डिटेल सैटेलाइट इमेजेस साझा नहीं करनी, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी। अगर लोकतंत्र होता है तो लोगों का तंत्र होता है, आप तो केवल सेवक होते हैं, नाम के सेवक होते हैं, लेकिन काम के भी सेवक होने चाहिए। काम के सेवक कब बनेंगे प्रधानमंत्री जी, और विनेश फोगाट को न्याय कब मिलेगा? विनेश फोगाट आज बैठी हैं दिल्ली के जंतर मंतर में, ये मांग कर रही हैं कि उनको न्याय मिले, क्योंकि उनका यौन उत्पीड़न किया है भाजपा के सांसद ब्रिज भूषण ने। कब होगा न्याय, ये बताए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।